सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ होली स्पेशल में आलू और साबूदाना के मिक्स पापड़ की रेसिपी। ये पापड़ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और करारे होते हैं और बनाने में भी बेहद ही आसान है। इन पापड़ों की एक ख़ास बात ये भी है कि आप इन पापड़ों को व्रत में भी खा सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस टेस्टी और करारे पापड़ को आज हम कैसे बनाएंगे। आलू और साबूदाना का मिक्स पापड़ बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक के जी उबला हुआ आलू ले रखा है और 250 ग्राम बारीक वाला साबूदाना ले रखा है। सबसे पहले तो हम आलू के छिलके उतार लेंगे। आलू को बॉयल करते समय आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप इसे एक्स्ट्रा कुक मत करिएगा, इसे बहुत ज़्यादा गलाइएगा नहीं उबालते समय, नहीं तो पापड़ बनाने में प्रॉब्लम आएगी। इसी तरह से हम सारे आलू को छील लेंगे और ये लीजिए हमने सारे ही आलू को छील करके तैयार कर लिया है। अभी जो साबूदाना है इसे भी हम ग्राइंडिंग जार में पीस करके इसका हम फाइन पाउडर बना लेंगे। साबूदाना भी पीस करके तैयार है। अब ये जो उबले हुए आलू हैं हम इसे ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। आलू को हम इस ग्रेटर की हेल्प से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आलू को सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं, पर सिलबट्टे पर पीसने में काफ़ी मेहनत लगती है, इसलिए हम इसे ग्रेटर में ही ग्रेट करेंगे। इसी तरह से हम सारे ही आलू को ग्रेट कर लेंगे। और ये लीजिए आलू को हमने ग्रेट करके तैयार कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे। अब हम आलू में ऐड कर देंगे वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। वैसे पापड़ में नमक हल्का ही अच्छा लगता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्ची टेस्ट के अकॉर्डिंग। हम यहाँ पर पापड़ को तीखा बनाने वाले हैं, इसलिए हम मिर्ची की क्वांटिटी ज़्यादा रख रहे हैं। इसमें ऐड कर देंगे अब हम पिसे हुए साबूदाना के पाउडर को। इसे डालने के बाद हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे हाथों से। आलू और मसालों को मिलाने के लिए हाथों में हम थोड़ा सा तेल अप्लाई कर लेंगे, इससे आलू हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा। अब हम सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे मिलाने का काम स्पून की भी हेल्प से कर सकते हैं। मैं ये काम हाथों से ही कर रही हूँ। और ये आलू का मिक्स हमारा तैयार हो चुका है पापड़ बनाने के लिए। अब हम इसकी छोटी-छोटी लोइयां तैयार कर लेंगे। लोइयां बनाने के लिए हाथों में हम थोड़ा सा तेल अप्लाई कर लेंगे फिर से, इससे आलू का मिक्स हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा। थोड़ा सा आलू का मिक्स लेंगे, दोनों हाथ की हथेलियों के बीच में रख के गोल करेंगे, फिर इसे हम चपटा कर लेंगे। और ये हमारी एक लोई बनके तैयार हो चुकी है। सेम प्रोसेस से हम सारी लोइयों को तैयार कर लेंगे। लोइयों का साइज़ अपने अनुसार आप छोटा बड़ा रख सकते हैं, जैसा छोटा और बड़ा पापड़ आप चाहते हो।
और ये हमने कुछ लोइयों को बना के तैयार कर लिया है। अब हम पापड़ को बनाना शुरू करेंगे। पापड़ को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये प्लास्टिक ली है। इस तरह की प्लास्टिक सभी के घरों में आसानी से मिल जाती है। अब हम इसे चौके पर रखेंगे, एक लोई लेंगे, इसे हम तेल में डिप करेंगे। इससे पापड़ हमारे शीट से आसानी से निकल जाएंगे। अब हम शीट के दूसरे हिस्से को लोई पर रखेंगे। थाली की हेल्प से इसे हम प्रेशर डालते हुए प्रेस कर देंगे और ये हमारा एक सुंदर सा पापड़ बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे फैला देंगे सूखने के लिए। पापड़ को हम इस प्लास्टिक शीट पर फैलाएंगे। अगर आप चाहें तो इसे सूती कपड़े पर भी फैला सकते हैं। हम इस तरह से देखिए पापड़ को फैला देंगे बहुत ही आसानी से। मैं आपको एक दूसरा तरीका भी बता रही हूँ पापड़ बनाने का। हम एक लोई लेंगे, तेल में हमने इसे डिप कर लिया था। अब हम इसे हाथों की हेल्प से फैलाते हुए गोल कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे बेलन से भी बेल करके बना सकते हैं। और ये देखिए हमारा हाथों से भी एक सुंदर सा पापड़ बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम सारे पापड़ बना के तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक तीसरा तरीका भी बता रही हूँ पापड़ बनाने का। अब हम दूसरे पापड़ को भी शीट पर बहुत ही सावधानी से फैला देंगे सूखने के लिए। अब मैं आपको तीसरा तरीका भी बताऊंगी पापड़ बनाने का। यदि आपके पास इस तरह की पूरी बनाने की मशीन हो तो आप इससे भी पापड़ को बहुत ही सावधानी से बना के तैयार कर सकते हैं। ये मशीन ईज़िली आपको मार्केट में मिल जाएगी। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इससे पापड़ एक ही साइज़ के बनके तैयार होते हैं। मैं सारे पापड़ इसी मशीन से बनाने वाली हूँ। और ये लीजिए हमारा एक सुंदर सा गोल पापड़ बनके तैयार हो चुका है। इसे भी हम फैला देंगे सूखने के लिए। इसी तरह से हम सारे पापड़ बना के तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए हमने सारे ही पापड़ बना के तैयार कर लिए हैं। हम इसे दो दिन की धूप में अच्छे से सुखा लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं। मैं इसे धूप में सुखाने वाली हूँ क्योंकि हमें इसे स्टोर करना है, इसलिए हम इसे धूप में सुखाएंगे। पापड़ को हमने दो दिन की धूप में अच्छे से सुखा लिया है। पापड़ सूख करके बढ़िया कड़क हो गए हैं। अब हम इसे स्टोर करने के लिए किसी एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख देंगे। आप इसे एक साल तक खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं क्योंकि हमने इसे धूप में अच्छे से सुखा लिया है। मैं पापड़ को तल के भी दिखा रही हूँ कि हमें इसे किस तरह से तलना है। जब आप इसे तलें तो तेल बढ़िया गर्म होना चाहिए। मध्यम गरम तेल या फिर कम गरम तेल में आप इसे बिल्कुल भी मत तलिएगा, नहीं तो पापड़ अच्छे से नहीं हो पाएंगे। हम इसे लटते पलटते हुए चिमटे की हेल्प से फ्राई कर लेंगे। अब इसे हमें इतना ही फ्राई करना है क्योंकि जब इसे हम तेल से अलग करेंगे तब भी इसका कुकिंग प्रोसेस चलता रहता है। हम इसे एक छन्नी पर रखेंगे निकालने के बाद, ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो वापस कढ़ाई में चला जाए। इसी तरह से हमें पापड़ को फ्राई करना है। बहुत सारे लोग पापड़ को तलते हैं तो उनका पापड़ जल जाता है तेल में डालते या फिर वो कच्चा ही रह जाता है। पर आप इस तरह से पापड़ को तलिएगा, आपका भी पापड़ अच्छे से बन के तैयार होगा और इस त्यौहार पर इस पापड़ को आप अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। इससे पहले मैं सिंपल आलू के पापड़ की और भी कई तरह के पापड़ की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ।
उनका लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हमने आपको पापड़ को तलने का सही तरीका भी बता दिया है। पापड़ बहुत ही करारे और क्रंची बने हैं। इनकी आवाज़ आप सुनिए, ये कितने करारे बने हैं। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ना पसंद आया हो तब भी आप इसे डिसलाइक कर सकते हैं। यदि इस पापड़ को बनाने में आपको कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मुझे आपके लिए आगे कौन सी रेसिपी बनानी है। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करिएगा।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.